हेलो फ्रेंड्स, मैं सरोज पचार आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में हम UGC NET June 2014 का हिस्ट्री का क्वेश्चन paper solve करेंगे। ये जून 2014 का सेकंड पेपर है। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। जाली प्रकार की उत्खनन पद्धति यह है आर ई एम व्हीलर के द्वारा दी गई थी। स्तर विन्यास का सिद्धांत थॉमस जेफरसन, रेडियो कार्बन तिथिक्रम पद्धति ये है एफ डब्ल्यू लीबी का, और त्रिआयामी मापन पद्धति जो है वो है पिट रिवर्स की। इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, किस क्षेत्र के उत्खनन से पता चलता है कि वहाँ नवपाषाणकालीन मानव जमीन में गड्ढा खोदकर रहता था? कर्नाटक, असम, कश्मीर और मध्य प्रदेश। तो कश्मीर से जो है हमें ऐसे साक्ष्य मिले हैं। कश्मीर में जो है वो नवपाषाण काल के प्रमुख स्थान बुर्ज होम और गुफा कराल है, जहाँ से जो मानव है वो ज़मीन में गड्ढा बनाकर रहने के साक्ष्य मिले हैं। और साथ ही साथ यहाँ से कब्र में पालतू कुत्तों को मालिक के शव के साथ दफनाने के भी साक्ष्य मिले हैं। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तांबा जो है उस समय राजस्थान से मंगवाया जाता था, शंख कच्छ से, लाजवर्द अफगानिस्तान से और सोना दक्कन से। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, युद्ध के निम्नलिखित साक्ष्यों में से कौन हड़प्पा संस्कृति के अवशेष में अप्राप्य है? धनुष और तीर, तलवार, ढाल, शिरस्त्राण। तो जो अप्राप्य हैं वो है तलवार, ढाल और शिरस्त्राण। धनुष और तीर के साक्ष्य जो है हमें उस समय के मिलते हैं। तो इसका राइट आंसर है वो option D. Option two, three और फोर जो है वो अप्राप्य हैं। हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो युद्ध प्रिय न होकर शांति प्रिय थे और हड़प्पाई लोग जो हैं वो लोहे से परिचित नहीं थे और साथ ही साथ वे तलवार, ढाल और शिरस्त्राण से भी परिचित नहीं थे। हड़प्पाई स्थल से जो है हमें कांसे की आरी, कांसी से कांसे से बना भाले का फलक, चाकू, नोकदार बाणागर और मछली पकड़ने के कांटे जो हैं वो बड़ी मात्रा में मिले हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पुरोहितों में से कौन यज्ञ के संपादन का निरीक्षण करता था? होता, ब्रह्मा, उद्गाता, अध्वर्यु। तो ब्रह्मा जो है वो यज्ञ के संपादन का निरीक्षण करता था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा दिए गए कूट में से सही उत्तर चुनिए। स्रोत सूत्र जो है उसमें बलि संबंधी नियम दिए गए हैं। गृह सूत्र घरेलू अधिकार, धर्म सूत्र धर्म अथवा विधि से संबंधित है और सुलह सूत्र जो है वो यज्ञ विधि को मापना। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूर्य सिद्धांत जो है वो है आर्यभट्ट के द्वारा संपादित। पुद्गल जो है वो जैन धर्म के छह द्रव्यों में से एक है और होरा शास्त्र जो है वो है यूनानी ज्योतिष और एरिताइन मृदभांड का संबंध जो है वो रोम से है। तो इस तरह से जिसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, सूची एक में जो अधिकारी दिए गए हैं और सूची दो में विभाग, तो दोनों को सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। लक्षणाध्यक्ष जो है वो होता था टकसाल विभाग का अध्यक्ष, सीता अध्यक्ष, कृषि विभाग का अध्यक्ष, पोतवा अध्यक्ष, मापतोल का अध्यक्ष और पण्य अध्यक्ष जो है वो वाणिज्य विभाग का अध्यक्ष होता था। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, अशोक ने अपने किस अभिलेख में कलिंग युद्ध के कलिंग युद्ध का उल्लेख किया है? तो अशोक के जो अभिलेख हैं वो शिलालेख, लघु शिलालेख और स्तंभ लेख और गुहा लेख में उनको विभाजित किया जाता है। आठ विभिन्न स्थानों से अशोक के शिलालेख मिले हैं, जिन पर चौदह विभिन्न लेखों को उत्कीर्ण किया गया है और उनमें से तेरहवें लेख में जो है वो अशोक के द्वारा लड़े गए युद्ध, कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है। तो जोगढ़ और जो धौली शिलालेख है, इन दोनों शिलालेखों से ग्यारह, बारह और तेरहवें नंबर का जो लेख है वो उत्कीर्ण नहीं है। तो इस तरह से इनसे तो जो है हमें कलिंग युद्ध का उल्लेख नहीं मिलता और रुम्मिनदेई स्तंभ लेख से भी नहीं मिलता। शाहबाजगढ़ी शिल्प राजाज्ञा जो है यहाँ से हमें अशोक के कलिंग युद्ध का उल्लेख मिलता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शासकों में से कौन सातवाहन वंश का अंतिम शासक था? श्री यज्ञ, श्री सातकर्णी, पुलुमावी चतुर्थ, शिव श्री पुलुमावी। तो इसमें से जो सही है वो है, जो अंतिम शासक है वो है ऑप्शन थ्री पुलुमावी चतुर्थ। सातवाहन वंश का जो संस्थापक था वो सिमुक था और पुराणों में इस वंश को आंध्र जातीय वंश कहा गया है। उनका निवास स्थान जो है वो महाराष्ट्र में प्रतिष्ठान था और सातकर्णी प्रथम इस वंश का प्रथम योग्य शासक था और यज्ञ श्री सातकर्णी जो है वो सातवाहन वंश का अंतिम महत्वपूर्ण शासक था। और उसके बाद जो है वो सातवाहन सत्ता अयोग्य उत्तराधिकारियों जैसे विजय, चंद्रश्री, पुलोमा आदि के हाथ में चली गई और पुलुमावी चतुर्थ जो है वो इस वंश का अंतिम शासक था।
अगला क्वेश्चन है, किस गणितज्ञ ने सर्वप्रथम पाई के मूल्य की सही गणना की थी? आर्यभट्ट प्रथम, आर्यभट्ट द्वितीय, वराहमिहिर और ब्रह्मगुप्त। तो आर्यभट्ट प्रथम ने जो है सर्वप्रथम पाई के मूल्य की सही गणना की थी। गुप्त काल में आर्यभट्ट ने बताया कि पृथ्वी अपनी दूरी पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है। आर्यभट्ट जो थे वो कुसुमपुर अर्थात पाटलिपुत्र के निवासी थे और उन्होंने आर्यभट्टीयम नामक गणित पुस्तक की भी रचना की थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित क्षेत्रों में से किस क्षेत्र पर चंद्रगुप्त प्रथम का शासन नहीं रहा? प्रयाग, साकेत, वैशाली और मगध। चंद्रगुप्त प्रथम का जो है वो शासन प्रयाग पे रहा था, साकेत पे रहा था और मगध पे रहा था, वैशाली पे जो है वो नहीं रहा था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, वैशाली। वायु पुराण के अनुसार चंद्रगुप्त प्रथम का साम्राज्य प्रयाग, साकेत और मगध पर था। चंद्रगुप्त प्रथम जो है, जो कि जिसका टाइम पीरियड 320 से 325 ईस्वी, गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है और गुप्तों में महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम चंद्रगुप्त प्रथम ही प्रथम शासक था और उसने 319-20 में एक नया संवत गुप्त संवत चलाया था और चंद्रगुप्त कुमार देवी के सिक्कों से विवाह की पुष्टि भी होती है। उसने जो है लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया था। अगला क्वेश्चन है, भारत में किसके शासनकाल में ईसाई धर्म के प्रचार हेतु संत थॉमस आया था? अकबर, गोंदोफर्नीस, कडफिसिस और जहांगीर। तो गोंदोफर्नीस के समय में जो है वो संत थॉमस आया था। गोंदोफर्नीस जो है वो पहलव वंश का शक्तिशाली शासक था। प्रथम शताब्दी ईस्वी के उसके जो सिक्के हैं वो पंजाब, सिंध, कंधार, सिस्तान और काबुल आदि स्थानों से मिलते हैं और उसके शासनकाल का एक अभिलेख तख्तेवाही जो कि पेशावर पाकिस्तान से मिला है वो छियालीस ईस्वी का है और उसके समय जो है वो ईसाई ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस भारत आया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित बौद्ध पुरा स्थलों का सही कालानुक्रम क्या है? तो इनका जो सही कालानुक्रम है वो है ऑप्शन सी, सांची, जो कि मध्य प्रदेश के भोपाल में है। वहाँ पे बौद्ध स्तूप का निर्माण मौर्य सम्राट अशोक ने करवाया था। उसके बाद अमरावती जो है वो आंध्र प्रदेश के गुंटूर गुंटूर जिले में है, जो कि कृष्णा नदी के तट पर स्थित है और सातवाहन शासकों के समय अमरावती के जो प्रसिद्ध बौद्ध स्तूप है उसका निर्माण करवाया गया था और इसके अवशेष कलकत्ता, मद्रास और लंदन के संग्रहालयों में सुरक्षित हैं। इसके अलावा नागौर नागार्जुनी कोंड जो है ये भी गुंटूर आंध्र प्रदेश में ही स्थित है और इक्ष्वाकु शासकों ने यहाँ पर बौद्ध स्तूप और विहारों का निर्माण करवाया था और यह जो है वो महा महायान बौद्ध धर्म का प्रमुख केंद्र था। नालंदा जो कि बिहार की राजधानी पटना के नज़दीक राजगीर से सात मील की दूरी पर स्थित है। ये जो है, यहाँ प्रसिद्ध नालंदा विश्वविद्यालय था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित अधिकारियों में से कौन अधिकारी मौर्य काल के प्रशासन में नहीं था? प्रादेशिक, रज्जुक, युक्त, नायक। प्रादेशिक, रज्जुक और युक्त जो है वो मौर्य काल के अधिकारी थे और नायक जो है वो नहीं था। तो ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर है। प्रादेशिक, रज्जुक और जो युक्त है इनका उल्लेख अशोक के अभिलेखों में हुआ है। प्रादेशिक जिलाधिकारी होता था, राजुक ग्रामीण क्षेत्र की देखरेख, कर संग्रह और न्यायिक शक्तियों से युक्त अधिकारी थे और युक्त नामक अधिकारी है वह केंद्र और स्थानीय शासन के बीच में संपर्क की कड़ी का कार्य करता था। अगला क्वेश्चन है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन ए और दूसरा तर्क आर है। अभिकथन ए, भारत में तुर्क साम्राज्य की स्थापना के साथ ही इतिहास लेखन की कला दृढ़ता से स्थापित हो गई थी। बिल्कुल सही कथन है। तर्क आर, सल्तनत काल में भारत में कागज उद्योग विकसित हुआ था। ये भी सही कथन है। इसका राइट आंसर जो है वो है ऑप्शन बी। ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। अगला क्वेश्चन है, यह किसका कथन है कि दिल्ली के राजगीर एवं संगतराश समस्त मुसलमान जगत में पाए जाने वाले उन शिल्पकारों से अधिक उत्तम है? अमीर खुसरो, मिनहाजुस सिराज, इब्न बतूता, इसामी। यह कथन जो है वो अमीर खुसरो के हैं। अमीर खुसरो जो कि श्रेष्ठ फारसी कवि था, उसने दिल्ली सल्तनत के आठ सुल्तानों का काल देखा था। अमीर खुसरो की जो प्रमुख रचनाएं हैं वो हैं खजाइन उल फुतूह, तुगलकनामा, तारीख अलाई, मिफ्ता उल फुतूह, किरान उस सादेन, देवल रानी, आसिका आदि। और खजाइन उल फुतूह जो है उसमें अलाउद्दीन की विजयों का वर्णन है। अगला क्वेश्चन है, सल्तनत काल में सेना की प्रशासनिक देखभाल निम्नांकित में से कौन करता था? नायब, वजीर, काजी, आरिजे ममालिक। तो आरिजे ममालिक जो है वो प्रशासनिक देखभाल, सेना की प्रशासनिक देखभाल करता था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, देश में अधिकांशतः अच्छी कृषि जोत है एवं भूमि बहुत उपजाऊ है। सैन्य संख्या लगभग 11 लाख है। विजयनगर राज्य से संबंधित उपरोक्त कथन किसका है? ये कथन जो है वो निकोलो कोंटी का है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ये निकोलो कोंटी का नहीं है, सॉरी, ये जो कथन है वो अब्दुल रज्जाक का है। ऑप्शन बी अब्दुल रज्जाक जो है वो इसका राइट आंसर है। अब्दुल रज्जाक जो कि फारस का रहने वाला था और वह फारस के शासक शाहरुख के राजदूत के रूप में कालीकट के जमोरिन के यहाँ पे आया था और उसने चौदह सौ तिरालीस ईस्वी में देवराय द्वितीय के शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका यह मत है कि एक महिला एक शासक के रूप में अपने दायित्व का भली भांति पूर्वक निर्वाह नहीं कर सकती, क्योंकि मूलभूत रूप में उसमें बुद्धि संपन्नता की कमी है? मिनहाजुद सिराज, जियाउद्दीन बर्नी, इसामी, याहिया बिन अहमद। तो ये कथन जो है वो ईसामी के है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। रजिया जो है, जो कि इल्तुतमिश की पुत्री थी, उसने 1236 से 1240 तक शासन किया था और वह भारत की प्रथम मुस्लिम शासिक, स्त्री शासिका थी। और रजिया ने अपने सिक्कों पर अमदत उल निस्वा का विरुद्ध भी, अर्थात उपाधि जो है वो धारण की थी। इतिहासकार जो है रजिया की असफलता का प्रमुख कारण गुलाम सरदारों की महत्वाकांक्षा और रजिया का महिला होना मानते हैं। और ईसामी की जो पुस्तक है उसका नाम है फुतुह उस सलातीन। अगला क्वेश्चन है, शेरशाह सूरी के बारे में निम्नलिखित में से निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन वन, शेरशाह ने अफगानिस्तान से लेकर उड़ीसा तक फैले हुए साम्राज्य की स्थापना की थी। तो ये कथन जो है वो गलत है। प्रशासन में हिंदी भाषा का प्रयोग करना शेरशाह के व्यवहारिक ज्ञान का द्योतक है, ये कथन सही है। उसने कठोरता से कानून व्यवस्था को लागू किया, ये भी सत्य कथन है। शेरशाह ने सोने के सिक्कों का चलन समाप्त कर दिया, ये कथन जो है वो गलत है। तो जो सही कथन है वो है ऑप्शन बी, अर्थात ऑप्शन टू और थ्री जो है वो सही है। शेरशाह ने जो है वो 1540 से 1545 तक भारत पर शासन किया और उसने शासन की समस्त शक्तियाँ जो है वो अपने हाथ में केंद्रित कर ली थी। शेरशाह एक न्यायप्रिय शासक था और उसने सुल्तान उल अदल की उपाधि धारण की थी। उसने सोने, चांदी और तांबे के शुद्ध मानक सिक्के चलाए और उसके द्वारा चलाया गया चांदी का सिक्का रुपया कहलाता था, जो कि 180 ग्रेन का होता था। और उसने लगान व्यवस्था के रूप में रैयतवाड़ी व्यवस्था को लागू किया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सही कालक्रम में रखकर कूट में दिए गए उत्तरों में से कौन सा उत्तर सही है चिन्हित करें। इसमें जो सबसे पहले है वो है ऑप्शन वन, खानवा का युद्ध। खानवा का युद्ध जो है वो 17 मार्च 1527 को बाबर और राणा सांगा के बीच लड़ा गया, जिसमें बाबर की विजय हुई थी। उसके बाद हुआ था दूसरे नंबर पे चौसा का युद्ध, जो कि 22 जून पंद्रह को शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच हुआ था, जिसमें हुमायूं परास्त हुआ था। उसके बाद धर्मत का युद्ध, जो कि 15 अप्रैल सोलह में औरंगजेब और मुराद की सेना ने शाही सेना को पराजित किया था। और लास्ट में जो है वो पालखेड़ा का युद्ध, जो कि 1728 में मराठा पेशवा बाजीराव प्रथम और निजाम के बीच हुआ था, जिसमें बाजीराव प्रथम ने निजाम को पराजित किया था। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ऐतिहासिक ग्रंथ की रचना अकबर के शासनकाल में नहीं की गई थी? तारीख फरिश्ता, हुमायूं नामा, तारीख शेरशाही, तबकात अकबरी। तो तारीख फरिश्ता जो है, इसकी रचना अकबर के समय में नहीं हुई थी। इसके अलावा हुमायूं नामा की रचना बाबर की पुत्री और हुमायूं की बहन गुलबदन बेगम ने अकबर के आदेश पर की थी। तारीख शेरशाही जो है, जिसे तुहफात अकबरी, अकबर शाही भी कहते हैं, उसकी रचना अब्बास खां शेरवानी ने अकबर काल अकबर के काल में की थी। और तबकात अकबरी की रचना जो है, वो अकबर के समय ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद ने की थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने लिखा है कि नूरजहां के संबंधियों एवं जानकारों को हर प्रकार के अनुग्रह से बढ़ावा दिया गया? ये कथन है ऑप्शन ए मुतमिद खां का। मुतमिद खां जिसकी पुस्तक थी इकबाल नामाए जहांगीरी, इसके साथ ही उसने तुजुक ए जहांगीरी भी लिखी थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मुगलकालीन भारत में अमीर वर्ग यूरोप की तरह एक विधि सम्मत वर्ग था, ये कथन गलत है। मुगल अमीरों को उच्च स्तरीय प्रशासन में शामिल नहीं किया गया था, ये भी गलत कथन है। ईरानी, तुरानी एवं शेखजादा अमीरों के बीच सामाजिक विभेद लुप्त हो गया था, गलत कथन है। वह अमीर जिनके पूर्वज एक पीढ़ी से अधिक मुगल शासकीय सेवा में रहे थे, उन्हें खानजादा कहा गया था। तो ये कथन जो है वो सही है। खानजादा का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है उच्च कुल में उत्पन्न, और इसका तात्पर्य है मुगल सेवा में पहले से कार्यरत किसी अधिकारी के पुत्र अथवा किसी अन्य उत्तराधिकारी से होता था। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कर कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची एक में जो है वो यात्रियों के नाम दिए गए हैं और सूची दो में कि किस शासन के समय में वो भारत आए थे। तो सबसे पहले है फ्रैंको बर्नियर, जो कि एक फ्रांसीसी, फ्रैंको बर्नियर जो है वो फ्रांसीसी चिकित्सक जो कि औरंगजेब के शासनकाल में भारत आया था तथा जिसकी यह मान्यता थी कि भारत में शासक ही समस्त भूमि का स्वामी है। दूसरे नंबर पे ट्रेवनियर है, जो कि एक फ्रांसीसी यात्री था जो व्यवसाय से जौहरी था और शाहजहां एवं औरंगजेब के शासनकाल में भारत आया था। उसके बाद पेलसार्ट जो था वो एक डच यात्री था जो कि जहांगीर के शासनकाल में भारत आया था। और राफ फिंच जो है वो एक अंग्रेज यात्री था जो कि अकबर के शासनकाल में भारत आया था। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए।